नमस्ते सभी को। आज फादर्स डे की सबको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। वैसे तो फादर्स डे पाश्चात्य संस्कृति के अनुसार मनाए जाने वाला एक उत्सव है, लेकिन भारत की संस्कृति में इसका कोई विधान नहीं है। फिर भी चूँकि पिता के बारे में अगर चिंतन करने का अवसर कोई भी उत्सव देता है तो निश्चित रूप से उस पर विचार करना चाहिए। दोस्तों, पिता ही एक ऐसा शख्स होता है जिसके बारे में उसका मूल्यांकन उनके बच्चे कर भी पाते हैं और बहुत सारे बच्चे नहीं भी कर पाते हैं। पिता के हृदय की पीड़ा को, पिता के मन के भावों को, पिता द्वारा किए गए संघर्ष को, पिता के द्वारा किए गए त्याग को हर कोई नहीं समझ पाता, क्योंकि पिता स्वयं उसकी अभिव्यक्ति बार बार नहीं करता और समय आने पर भी कई बार पिता इन सब चीज़ों की अभिव्यक्ति अकेले में करता है। वो अकेले में खुश हो लेता है, अकेले में रो लेता है, अकेले में निर्णय ले लेता है और कभी भी ये जताता नहीं है कि वह अपने औलाद से, अपने बच्चों से, अपने पुत्रों से इतना प्रेम करता है। ये बात सही है कि ईश्वर के स्थान पर दूसरा स्थान अगर किसी को दिया जा सकता है तो केवल माँ होती है। माँ के बिना तो संसार की कल्पना भी नहीं की जा सकती। लेकिन पिता का भी मूल्यांकन होना चाहिए, पिता के भाव को भी समझना चाहिए। मैंने अपने जीवन में ऐसे कई उदाहरण देखे हैं कि जब कुछ बच्चों ने पिता की कही हुई बातों को, पिता के संस्कारों को अपना करके जीवन में वो उन्नति हासिल की जो बड़े बड़े लोग वो उन्नति हासिल नहीं कर पाते। वो एक छोटे से घरों में पलने बढ़ने वाले, बहुत ही अभाव में जीने वाले बच्चों ने भी पिता के संस्कार को पा करके जीवन में नई ऊंचाइयों के झंडे गाड़े हैं। लाल बहादुर शास्त्री एक ऐसे पिता थे जिन पर बच्चों को बहुत अधिक गर्व होना चाहिए। पिता एक ऐसे पिता थे जो अंदर से तो सही में बहुत प्रेम करते थे, लेकिन उन्होंने कभी भी प्रधानमंत्री होते हुए इतने पद का लाभ अपने बच्चों के स्वार्थ के लिए नहीं दिया। और यही कारण है कि उनके बच्चे भी आज तक अपने पिता के जो है संस्कारों को अपना करके और किसी भी गलत राह पर नहीं गए, और वो भी आज तक किसी भी इस प्रकार के कर्म में लिप्त हमें नहीं दिखाई देते, हमने सुना भी नहीं है। लेकिन ये तो एक मैंने उदाहरण दिया लाल बहादुर शास्त्री का, जो ध्यान आ गया अचानक। एक ऐसे पिता के अगर उदाहरण हम दे, देखने लगे तो महापुरुषों में बहुत सारे ऐसे उदाहरण मिल जाएँगे। बाल गंगाधर तिलक जब छोटे से थे तो उनके पिताजी ने, माँ ने आपस में विचार किया कि इस बच्चे को अच्छी शिक्षा देना है और अच्छी शिक्षा देने के लिए अच्छा विद्यालय चाहिए और अच्छे विद्यालय के लिए अच्छी फीस और शुल्क देना पड़ता है। तो उनकी माँ ने कहा कि आप मेरे लिए कोई ज्वेलरी मत बनाना। पिता ने भी कहा है कि जब बच्चा माँ के गले से लगता है, जब बच्चा खेलता हुआ आकर पिता के गले से लगता है, तो ऐसा लगता है कि वो कोई विजय का हार और गले से लग रहा हो और उसकी खुशबू केवल महसूस की जा सकती है। एक बच्चे के प्रति जो ममत्व तो रहता है, जो दुलार रहता है, वो एक पिता ही समझ सकता है। पिता जब बेटे के गले से लगता है और कभी-कभी जब बेटे की उपलब्धियों को पा करके जब वह अपने गले से लगाता है, तो ऐसा लगता है कि पिता ने अपने जीवन का लक्ष्य प्राप्त कर लिया। दुनिया में दोनों ही प्रकार के उदाहरण मिलते हैं। दोनों ही प्रकार के उदाहरण से मेरा मतलब यह है कि एक पिता मजदूरी करके, तकलीफ देख करके अपने बच्चे को अच्छे स्कूल में पढ़ाता है, लिखाता है। एक पिता अपने बच्चे की इच्छा पूर्ति के लिए, उसके कॉलेज के व्यय को निकालने के लिए कभी ठेला चलाकर, कभी मजदूरी करके, उसका जो पैतृक व्यवसाय है वो व्यवसाय करके बड़ी तकलीफों से पैसा बचा बचा के अपने बच्चों को पढ़ाता है। बच्चा बड़ा होता है, बड़ा होने के बाद बहुत अच्छी उसकी नौकरी लग जाती है। नौकरी लगने के बाद उसका बहुत अच्छी जगह विवाह भी कर दिया जाता है। लेकिन विवाह के पश्चात जब बेटे के भाव पिता के प्रति बदल जाते हैं, जिस पिता ने अपनी परिश्रम की एक एक पाई जुटाकर अपना कोई सुख नहीं भोगा, किसी प्रकार का उपयोग उन पैसों का नहीं करके बेटे की शिक्षा के लिए लगा दिए, उसके भविष्य के लिए लगा दिए, लेकिन जब पिता को बुढ़ापे में बेटे के सहारे की ज़रूरत होती है, एक अच्छी नौकरी करने वाला बेटे की थोड़ी सी तनख्वाह का जो एक हिस्सा भी जब बेटा नहीं दे पाता है, तो उस पिता के हृदय पर क्या गुजरती होगी। एक पिता खुद अपनी ज़िंदगी में कभी हलवा पूरी नहीं खाया हो, कभी काजू बादाम नहीं देखा हो, लेकिन बेटा जब नौकरी के लिए ट्रेनिंग पर कहीं जा रहा हो और उसके लिए पिता सौ दो सौ ग्राम नहीं, एक एक किलो की मात्रा में जब काजू बादाम और घी और अन्य सामान उसके ट्रेनिंग के जो है बैग के साथ में बांध कर देता है, बच्चे की हर प्रकार से उसको कोई तकलीफ ना हो, इसके लिए कर्ज पर पैसे उधार लाकर बच्चे को देता है और बच्चा प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट की मान लीजिए जॉब लग जाता है। लेकिन इस कोरोना टाइम्स में जब पिता कोरोना से ग्रसित होता है, तब समय पर पुत्र आकर के अपने परिवार सहित जब उसका इलाज नहीं करवा पाता और समय पर उसकी देखरेख नहीं कर पाता और पिता दिवंगत हो जाता है, तो इस प्रकार का जो जीवन है उस जीवन का मतलब क्या होता है समझ में नहीं आता। ऐसे कई उदाहरण देखने में आते हैं कि जब बच्चों ने पिता को देख करके चलना सीखा, पिता की उंगली पकड़ करके चलना सीखा, भाषा का पहला अक्षर माँ और पिता से सीखा, पिता को तकलीफ करते हुए देखते हुए बढ़ते हुए देखा, लेकिन जब समय आया तो सबसे बड़ा एक पिता का जो सुख होता है कि वह बुढ़ापे में अपनी संतान को सक्षम देख करके बहुत खुश होता है। पिता अपेक्षा नहीं करता कभी कि संतान उसे बहुत कुछ दे दे या बहुत उसके प्रति आर्थिक लाभ पहुंचा दे, लेकिन कम से कम भाव तो वो सकारात्मक होना चाहिए। जब वो भाव सकारात्मक नहीं दिखता तो बड़ी तकलीफ होती है। और आज के युग में पिता का महत्व लोगों को तब समझ में आता है जब पिता साथ में नहीं होता है, जब पिता गुजर चुका होता है। अपने जीवित रहते अगर आपने पिता की सच्ची सेवा कर ली तो समझ लीजिए कि आपको स्वर्ग की सीढ़ियां मिल गई। आप ये समझ लीजिए कि आपको कोई कथा भागवत या सत्यनारायण की कथा करवाने की आवश्यकता ही नहीं है यदि जीवित रूप में आपने पिता की सेवा की हो या पिता के आप काम आए हो या पिता को आपने अपने कमाई का एक अच्छा खासा हिस्सा पिता के लिए लगाया हो और जो पिता की इच्छाएं मन में खाने पीने घूमने फिरने की रही हो वो आपने उनके उत्तरार्थ उत्तरार्ध में आपने पूरी की हो। कई बार ऐसा होता है कि एक पिता जब स्वयं अपने बचपन को याद करता है, अपनी बीती ज़िंदगी को याद करता है, तो वो ये देखता है कि यार क्या हमारा ज़माना था, दिन भर आठ आठ छः छः घंटे कठिन परिश्रम करने के बाद भी थकते नहीं थे।
धूप में धूप नहीं लगती थी, ठंड में ठंड नहीं लगती थी और पैदल चलना और साइकिल पे चलना, चलने में कभी कोई फ़र्क नहीं लगता था। वाहन सुख कभी देखा नहीं, पक्की छत क्या होती है इसका सुख कभी जवानी में देखा नहीं। और धूप क्या होती है, गर्मी क्या होती है, बरसात क्या होती है, इसकी कभी परवाह नहीं की। और अनेक प्रकार के कष्ट भोग करके केवल ये देखा कि जीवन में किसी प्रकार से सुधार हो, जीवन बढ़े आर्थिक रूप से भी, सामाजिक रूप से भी और हर प्रकार से व्यक्ति उन्नति करे, इसके लिए लगातार कठिन परिश्रम करके जब एक नौजवान आगे बढ़ता है, अच्छी नौकरी, अच्छा मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा प्राप्त कर लेता है, लेकिन कहीं भूल हो जाती है कि जो तकलीफें उसने देखी, जो अभाव उसने देखे, वो अभाव कभी अपनी औलाद को नहीं देखने देता। औलाद को कभी अपनी इन तकलीफों से वो नहीं गुजरने देता। इसलिए वो चाहता है कि उसके बच्चों को कोई कष्ट ना हो, हर तरह का सुख उन्हें मिले। और जहाँ पिता अपनी भाव के अनुरूप, अपनी क्षमता के अनुरूप उनके भविष्य बनाने के लिए जो कुछ कर सकता है वो करता है। लेकिन बावजूद उसके आज के ज़माने में जो बच्चों की सोच है, वो ये सोचते हैं कि यार मेरे दोस्त के पिता ने तो इतना बढ़िया काम, इतना बढ़िया कॉलेज मेरे हमारे दोस्त के को दिलवाया, इतने लाख रुपए दोस्त की पढ़ाई पे खर्च कर दिए, इतनी इम्पोर्टेंट गाड़ी, कार, पता नहीं क्या क्या हमारे दोस्त को उसके पिता ने उपलब्ध करवाए, मेरे पिता ने उसके बदले में क्या किया। जब ये प्रश्न उठता है तो थोड़ा सा ऐसे बच्चों को ये भी देख लेना चाहिए कि उसके दोस्त के पिता को विरासत में क्या मिला, उसके दोस्त के पिता को जिसने सब कुछ उपलब्ध करवाया उन्होंने क्या-क्या तकलीफें देखी, कितने कष्ट भोगे और उनके माता-पिता ने उनको विरासत में क्या दिया और आपके दादा ने आपके पिता को विरासत में क्या दिया। ऐसी बहुत सारी बातें सोचने विचार करने की होती है। उसके बाद सोचना चाहिए आजकल के बच्चों को कि उनके कार्य से, उनके व्यवहार से, उनके विचार से, उनके शब्दों से क्या कहीं पिता के हृदय को ठेस पहुंचती है, क्या पिता का मन कचोटता है, क्या पिता को पछतावा तो नहीं होता इस बात पर कि यार जो त्याग बच्चों के लिए किए, जो तकलीफें बच्चों के भविष्य के लिए देखी, बच्चे जब मूल्यांकन करते हैं तो एक झटके में ये बोल देते हैं कि आपने किया ही क्या है।
आपने कौन सा बड़ा काम कर दिया? ये तो आपका फर्ज था, ये तो आपकी जिम्मेदारी थी, ये तो आपको करना ही था और करना ही चाहिए था। बल्कि मेरे दोस्त के पिता ने जो उसके लिए किया है वो तो आपने कुछ किया ही नहीं। ऐसा लगता है जैसे आप ही का जमाना था, अब जमाना बदल चुका है, अब सब कुछ बदल चुका है। ऐसा सोचने वाले बच्चों को मैं कहना चाहता हूँ कि जमाना और मूल्य कभी बदलते नहीं हैं, वैल्यूज़ कभी बदलती नहीं हैं, संवेदनाएं कभी बदलती नहीं हैं, भाव, एहसास और फीलिंग्स कभी बदलती नहीं है। आज भी सफलता के झंडे गाड़ने वाले हजारों लाखों ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने कभी भी ये नहीं सोचा कि मेरे पिता ने मेरे ऊपर इतने लाख रुपए या इतने हजार रुपए खर्च क्यों नहीं किए, जिन्होंने उल्टा सोचा कि मैं ऐसी पढ़ाई कर लूं, मैं ऐसी मेहनत कर लूं कि मेरे माँ-बाप को मैं सुख दे सकूं, मैं मेरे माँ-बाप का जीवन बदल सकूं। जब इस बार आईएएस के रिजल्ट आए तो हमने देखा कि बहुत सारे बच्चे ऐसे जो झोपड़ियों में रहने वाले हैं, जिनको पक्का एक ईंट का मकान भी नसीब नहीं है, जो चद्दर और खपरेल के मकान में रहते हैं, तीन हजार रुपये भी जिनके पिता की इनकम नहीं है, ऐसे बच्चों ने दो वक्त की रोटी के साथ और आईएएस के सिलेबस के साथ वो दोस्ती निभाई, वो पढ़ाई की मन लगा करके कि आज वो आईएएस के पद पर काबिज हो गए। वो न केवल अपने पिता माता का बल्कि पूरे जिले के ऐसे बच्चों का कल्याण करने लायक हो गए। ऐसे बच्चों पे कितना गर्व होता होगा माता पिता को। जब बच्चा कोई अच्छा काम करता है, जब बेटा कोई सफलता प्राप्त करता है, तो दुनिया में केवल उसके माँ-बाप खुश होते हैं और उसका गुरु खुश होता है, उसके दोस्त का पिता खुश नहीं होता। इस बात को हमेशा समझना चाहिए कि जब जब औलाद उन्नति करती है तो हृदय में सुख उसके माँ-बाप अनुभव करते हैं और उनका गुरु अनुभव करता होगा। इनके अलावा और कोई शख्स ऐसा नहीं होता जो अंदर से भी दिल से अनुभव करता हुआ कि मेरे बेटे ने सफलता प्राप्त की। हर माँ-बाप, हर गुरु को इस बात पर गर्व होता है कि इस शिष्य के नाम से मैं जाना जाऊं कि मैं इसका पिता हूं। ये धारणा आज के नवयुवकों को बदलनी होगी। सोच लीजिए कि दोनों तरह के उदाहरण आपके सामने हैं। एक वो बच्चे हैं जो चाहते हैं हम अपने माँ-बाप की गरीबी को दूर करें, हम अपने माँ-बाप की तकलीफ को दूर करें। मेरे माँ-बाप ने मुझे बड़ा करने में जो कष्ट देखे हैं, उन कष्टों से उनको मुक्ति मिले और मैं सफलता प्राप्त करके कुछ न कुछ ऐसा बनकर दिखाऊं कि मेरे माता-पिता को मुझ पर गर्व का अनुभव हो, मेरे माता-पिता मेरे नाम से जाने जाए। ऐसे सोचने वाले बच्चे तो बड़े धन्य होते हैं और हमने ऐसे कई उदाहरण देखे हैं।
लेकिन ऐसे भी बच्चे होते हैं जो माता पिता से हमेशा शिकायत ही करते रहते हैं कि आपने आखिर हमारे लिए किया क्या। आज देखिए, आज फादर्स डे है। फादर्स डे पर बच्चों ने, मित्रों ने, बड़ों ने, छोटों ने, सबने अच्छे अच्छे स्टेटस लगाए हुए हैं व्हाट्सएप पर, अच्छे अच्छे मैसेज शेयर किए जा रहे हैं ग्रुप पर। कुछ लोग पिता की मृत्यु के बाद ये काम कर रहे हैं और कुछ लोग पिता के जीवित रहते हुए ये काम कर रहे हैं। लेकिन क्या वास्तव में उन्होंने अपना आत्ममूल्यांकन किया है? क्या वास्तव में पिता के जाने के बाद उन्हें अनुभव हुआ है कि वास्तव में पिता क्या था, क्या होता है? और उसके बाद उन्होंने अपनी गलतियों का एहसास करके क्या अपने व्यवहार में, चरित्र में वो सुधार लाने का संकल्प लिया है? यदि नहीं लिया है तो ऐसे स्टेटस लगाने का कोई फायदा नहीं। और दूसरे वो भी हैं जिनके माता-पिता जीवित हैं और उन पर गर्व करते हुए, उन पे जमाने की बातें करते हुए बच्चे स्टेटस लगा रहे हैं, बातें कर रहे हैं। लेकिन क्या कभी उन्होंने ये सोचा है कि वास्तव में उनके माता-पिता ने उनके लिए क्या-क्या तकलीफ़ें देखी है? क्या उन्होंने अपने जिन सुखों का त्याग कर दिया, जिन जो समय उनकी खुद की जवानी में सुख भोगने का था, उन्होंने अपनी जवानी में कोई सुख नहीं भोगा और वृद्धावस्था उनकी द्वार पर खड़ी है। ऐसे पिता के प्रति जब वो अपने उद्गार प्रकट करते हैं, जब अपनी शिकायतें करते हैं, जब उस पिता को नाकारा साबित करते हैं कि उस पिता ने आपके लिए कुछ भी नहीं किया, तो आपकी बातों से उसके पिता के हृदय पर क्या प्रभाव पड़ता होगा। ऐसे बच्चों को ये भी सोचना चाहिए कि अगर आज ही मेरे पिता इस संसार को छोड़कर चले जाए तो मेरा जीवन क्या होगा, मेरे जीवन में मैं क्या कर पाऊँगा, क्या नहीं कर पाऊँगा। और अगर आपको गर्व है कि पिता की मृत्यु के बाद आप बहुत कुछ करके अपने दम पे दिखा देंगे, तो पिता के जीवित रहते हुए ही दिखा दीजिए, तो लगेगा कि वास्तव में आप एक अच्छे बेटे हो, आपके नाम से आपका पिता जाना जाएगा। बट दोस्तों, ये कुछ चीज़ें हैं जो आज पिता के दिवस पर, फादर्स डे पर, पितृ दिवस पर चिंतन करने योग्य है, है ना। हमेशा पैसा और दौलत से और सुख सुविधाओं से कभी भी पिता के व्यक्तित्व का मूल्यांकन मत कीजिए।
नहीं तो अमिताभ बच्चन की कमाई में और उनके पिता की कमाई में ज़मीन आसमान का अंतर था। पिताजी तो केवल एक साहित्यकार थे, लेकिन आज भी जब अमिताभ बच्चन कुछ उदाहरण देते हैं तो अपने पिता की लिखी हुई पंक्तियों को पढ़ते हैं। पिता तो आज सलमान खान के पिता जो है वो एक लेखक है, उन्होंने कई फिल्मों की पटकथा लिखी होगी, लेकिन सलमान खान की शोहरत, सलमान खान की प्रसिद्धि और पैसे के बदले तो उन दोनों का मूल्यांकन नहीं किया जा सकता। लेकिन फिर भी पिता के प्रति जो मान, सम्मान, श्रद्धा, समर्पण होना चाहिए वो दिखाई देता है। ऐसे हजारों, लाखों, सैकड़ों उदाहरण हैं हमारे देश में कि जब पिता ने कभी भी अपनी तकलीफों को न बताया है और न बताएगा। पिता जब रोता है तो अकेले कोने में ही रोता है। पिता जब खुश होता है तो कभी-कभी अकेले में ही खुश हो लेता है और कोई बड़ी खुशी होती है तो सबके साथ खुशियाँ बांटता है। लेकिन संकट को, दुख को, तकलीफ को, अभावों को वो कैसे व्यवस्थाएं कर रहा है, किस तरह से परिवार चला रहा है, बहुत सारी बातें ऐसी होती है कि उसके सीने में कितने जख्म हैं, कितनी तकलीफों में उसने अपनी ज़िंदगी गुजारी है और कितनी बार वो जो है मौत के मुंह से बाहर आकर निकला है और कितनी बार वो केवल जिया है तो आपके लिए जिया है। और अगर वो किसी के सामने झुका है तो केवल आपके लिए झुका है। मैं अपनी बात को डॉक्टर बद्री प्रसाद विरमाल की इन पंक्तियों के साथ समाप्त करना चाहूँगा, वाणी को विराम देना चाहूँगा कि मैं जब कभी झुका हूँ तेरे लिए झुका हूँ, मैं जब कभी रुका हूँ तेरे लिए रुका हूँ। धन्यवाद दोस्तों।